दोस्तो PC से लेकर कंसोल में हमें Rockstar Company की तरफ से बहुत सारे मज़ेदार गेम्स देखने को मिलते ही हैं और इसी में अगर बात करें स्मार्टफॉन की तो हमें स्मार्टफॉन के अंदर भी बहुत सारे Rockstar Companies के गेम्स देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको GTA से लेकर अलग लग तरह के उपन वर्ड गेम्स देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तो इसी में आज की इस वीडियो में मैं आप लूंक लेकुझे से मज़ेदार टॉप 7 Rockstar Games लेके आए हूँ जिनने आप बहुत ही आसानी से अपने स्मार्टफॉन में खेल सकते हो तो दोस्तो इनी सारे गेम्स के बारे में अच्छी तरह से जानने के लिए वीडियो को लास तक जरूर देखेगा और अगर आप चैनल पे नए हो और आपने भी तक चैनल को सबस्क्राइब निकर लेना जिससे चैनल से रेलेटेट आप किसी भी अपडेट को भी इस नहीं कर पाओगे तो गैस बीना देरी के चले इस मज़ेतार वीडियो को स्टार्ट करते हो देखते हैं नमबर वन पर कौन सा गेम निकल के आ रहा है गैस वीडियो की स्टार्टिंग करेंगे और पहले नमबर पर जो गेम निकल के आ रहा है उस गेम का नाम है Grand Theft Auto 3 दोस्तो रॉक्स्टार कंपनी की तरफ जाना लएक बहुती शानदा 3D ओफलाइन ओपन वर्ड गेम होने वाला है और सारी जीटी सीरीज के गेम की तरह इस गेम के अंदर आपको बहुती अच्छे उपन वर्ड इन्वार्मेंट में स्टोरी लाइन के साथ सार मिसंस कम्प्लीट करने को मिल जाते हैं और मिसस कंपलीट करने के अलावा इस game के अंदर आपका character है गैंक्षर का होगा जिसे अलग-लग तरह के मिसस कंपलीट करके इस game की storyline को continue करना पर सकता है और इसके open world environment को explore करने के लिए आपको अलग-लग तरह की car vehicle से लेकर helicopter जैसे बहुत सारे vehicle के option इस game के अंदर देखने को मिल जाते हैं जिसका इस्तेमाल करके आप आसानी से इसके open world environment में extra activities भी बहुती easily कर पाओगे तो guys अगर आप भी अपने smartphone में GTA games को खेलना चाते हो तो ये game अभी प्लेश्टोर पर paid है मगर third priority website पर जाकर आप इस game को free में अपने smartphone में download करके install कर सकते हो guys number 2 पर है GTA Chinatown Wars दोस्तो रॉक्स्टार कंपनी की तरफ चानला ये भी एक बहुती शानदार और open world offline game है जिसके size के बारे मैं बात करें तो इस game का size 600 MB तक है और top down mode के अंदर आपको इस game के अंदर अलग लग तरह के missions complete करने को मिल जाएंगे जिसमें आपको police chase से लेका gangster fight जैसे अलग लग तरह के missions के अलावा और भी extra events खेलने को मिल सकते हैं जिससे ये game GTA series का एक बहुती शानदार open world game बन जाता है और थोड़ा बहुत पुराना होने के बावजूद भी इस game के अंदर आपको ठीठा graphics देखने को मिलते ही हैं साथ ही इसमें आप assault rifle से लेकर अलग लग तरह के weapon का इस्तिमाल करके fight भी कर सकते हो तो guys अगर आप भी अपने smartphone में एक बहुती मज़ेदार top down mode के अंदर GTA series का game खेलना चाते हो तो यह game आपके लिए एक अच्छी choice हो सकती है जिसे आप प्रेश्वर पर जाकर डाउन्लोड कर सकोगे guys वीडियो में आगे बढ़ते हो नमबर 3 पर है Max Payne Mobile दोस्तो Max Payne Mobile PC version Max Payne का ही mobile version game होने वाला है जिसके size के बारे मैं बात करें तो इस game का size 1.1GB तक है और 1.1GB के अंदर आपको इस game के अंदर बहुती अच्छे graphics देखने को मिलते ही हैं साथी इस game के अंदर आपको बहुती अच्छी storyline भी देखने को मिल जाएगी जिसमें आपका character एक police officer का होता है और आपको अलग-लग तरह की murder mystery को solve करके इस game की storyline को continue करना पड़ेगा साथी murder mystery को solve करते वक्ता आपको इस game के अंदर बहुत सारे अलग-लग तरह के enemies देखने को मिल जाते हैं जिनने defeat करने के लिए आप pistol, shotgun के अलावा इस game में दिएगे slow mode का भी इस्तेमाल कर सकते हो तो दोस्तों अगर आप भी Max Payne game के fan हो और आप भी अपने smartphone में इस game को try करना चाते हो तो प्ले स्टोप पर जाकर आप इस game को खरीद कर play कर सकते हो वीडियो में आगे बढ़ते हो नमबर 4 पर जो game निकल के आ रहा है उस game का नाम है GTA Liberty City Stories दोस्तों Rockstar Company की तरप चानला ये भी एक GTA series का ही बहुती मज़ेदार offline open world game है जिसके size के बारे मैं बात करें तो इस game का size 1.8GB तक है और 1.8GB के अंदर आपको इस game के अंदर बहुती अच्छे graphics दो देखने को मिलते ही है साथी GTA series का ही game होने की वज़े से इस game के अंदर आपको बहुती अच्छे storyline और gangster fight देखने को मिल जाएगी जो इस game को एक बहुती मज़ेदार open world game बना देता है साथी इस game के अंदर आपको police chase से लेकर extra events देखने को मिल सकते हैं जिसमें आप extra missions को complete करके इस game के अंदर ज्यादा से ज्यादा rewards को collect कर पाऊगे तो दोस्तो अगर आपको ये game पसंद आया तो इस game को आप प्रेश्ट रूप पर जाकर खरीद के अपने smartphone में enjoy कर सकते हो गाइस नमबर 5 पर जो game निकल के आ रहा है उस game का नाम है bully anniversary edition दोस्तो ये भी एक बहुती शानदार offline open world game होने वाला है जिसके side के बारे मैं बात करें तो इस game का size 2 GB तक है और 2 GB के अंदर आपको इस game के अंदर ठीक ठाग graphics देखने को मिलते ही हैं साथ ही इस game में आपको बहुती अच्छी storyline देखने को मिल जाएगी जिसमें आपका character एक school boy का होता है जिसे अलग-लग events और missions complete करके इस game की storyline को complete करना पड़ सकता है जो इस game को एक बहुती शानदार open world game बना देगा साथ ही इसमें आप अलग-लग तरह की bully fight करने के अलावा और भी बहुत सारी fight events खेल सकते हो तो दोस्तो अगर आप भी इस game को अपने smartphone में try करना चाते हो तो प्लेश्टोर पर जाकर आपको इस game को खरीदना पड़ेगा क्योंकि ये game अभी paid है वीडियो में आगे बढ़ते हो नमबर 6 पर है Grand Theft Auto YCT दोस्तो जैसे कि आपको पता है कि GTA YCT Rockstar का बहुत ज्यादा famous game है और उसी का mobile version game आपको प्लेश्टोर पर मिल जाता है जिसमें आपको PC version का जैसे ही similar gameplay के साथ-साथ same missions खेलने को मिल जाएंगे 37 में आप extra missions को complete करके ज्यादे से ज्यादा rewards को collect भी कर पाते हो 37 में आपको police chase और gangster से fight करने के लिए बहुत सारी machine guns के साथ-साथ tank के भी option दिये गए हैं जिनका इस्तेमाल करके आप आसानी से इस game को easily खेल सकते हो तो दोस्तो अगर आप भी YCT game को अपने smartphone में खेलना चाते हो तो प्ले स्टोर पर जाकर सबसे पहले आपको इस game को खरेदना पड़ेगा जिससे आप easily अपने smartphone में इस game को खेल सकते हो Guys वीडियो में आगे बढ़ते हो लिस्ट में आज के आखरी game का नाम है Grand Theft Auto San Andreas दोस्तो GTA San Andreas भी Rockstar का बहुती ज़्यादा famous game है जिसके अंदर आपका character CJ का होता है और आपको अलग-लग तरह के missus complete करके इस game की storyline को complete करना पड़ेगा साथी इसमें आपको helicopter से लेकर jet plane अलग-लग तरह की sports car जैसी बहुत सारे vehicle के option भी इस game के अंदर दिये गए हैं जिनका इस्तेमाल आप इस game के open world environment को explore करने के साथ-साथ बहुत सारे missions complete करने के लिए भी कर सकते हो साथी police और enemies के साथ fight करने के लिए इस game के अंदर आपको बहुत सारे weapon की भी option देखने को मिल जाएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप आसानी से इस game के सारे missions को complete कर सकते हो तो guys अगर आप भी अपने smartphone में इस game को खेलना चाते हो तो ये game प्लेशोर पर available है जहां से आप इस game को download करके enjoy कर सकते हो तो guys ये थे rockstar company की तरफ सानाले को जैसे मज़ेदार android game से जिनके अंदर आपको अलगला categories के games देखने को मिले होंगे दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करके bell icon all पे कर लेना जिससे chance related आप किसी भी update को miss नहीं कर पाऊगे और comment करकर जरूर बताना कि आपको नमें से कौन सा game पसंद आया मिलते हैं नेक्स वीडियो पे बाई